अलो प्रैंक्स ॥ में सब्सक्राइब करना हे तो देखते कैसे फैण इस्टॉल करते हैं और शिकने आपको कैसे टेयं॑ निकाल करना है पहले यहां पर और ऐसे उसको निकाल ले ते बाद में यहां पर नया इस्टॉल करेंगे इसके जैसे जो टूपिन लगी है उसको हम निकाल लेंगे पहले हमारे नए वाले में एड़ कर देंगे नए फैन में साइड में एक स्क्रू आता है तो उसको हम पहले निकाल लेंगे जो कमनी फिटेड आता है उसमें फिर हमने ये डंडी तयार की है जिसमें इसके नीचे दो वायर और उपर की तरफ दो वायर निकलते हैं नीचे की साइड पे हम कनेक्टर में वो दो वायर अटेज कर लेंगे और उपर की साइड पे हमारा मेल फीमेल अटेज कर देंगे यहाँ पर दिख रहा है जैसे उपर की तरफ और नीचे की तरफ दो स्क्रू दिये हैं उसको खोल लेंगे और वहाँ पर हम दो वायर देंगे डंडी को होल के साथ मैच कर लेंगे डंडी को पंके की साथ के होल के साथ मैच करके यहाँ पर हम जो एसकेडी मटेरियल आता है फैन के साथ उसमें से हम एक अटेच कर लेंगे अटेच कर लेंगे बड़ी वाली नट को फोल से पसार करके दूसरी तरफ हम निकाल लेंगे इसको थोड़ा नीशे बिठाओ हमारा एक साइड से बोल्ट अटेच हो गया है तो सबसे पहले हम यहाँ पर इसमें इसके साथ प्लेन वाशर आता है बड़ा उसको अटेच कर लेंगे उसके बाद आता है स्प्रिंग वाशर छोटा वाला उसको अटेच करेंगे उसके बाद बड़ी वाली नट हाती है उसको अटेच करेंगे और प्लायर की मदद से फुल टाइट कर लेंगे उसको एक बार पर्फेक्ट टाइट हो जाए उसके बाद हम इसके साथ दीगे छोटी वाली नट को भी टाइट कर लेंगे यहां कि बाद में खास ध्यान रखना इसके साथ जो टी है उसको अटेच कर लेंगे कि वन्ना गलती से अगर निकल जायेगी तो वहो पंक्खे को घीरने नहींALLY देगे उसके बात जो दो है उसको चाहीए सिरें के दोनों वायर को स्दिल ने के बाद जो कनेक्टर में दिखाए गया पहला कि पहला का पहला कनेक्टर में उपर की तरह उसके साथ हम अटेज कर लेंगे कर आध में बाद में जो दूसरा वायर है उसको नीचे की तरफ में अठेच कर लेंगे गोर्ड जैसे देख रहे हैं हमने एक वायर को उपर की साइब के कनेक्टर में और दूसरे वायर को लीचे आपको इसी तरह connection कर देना है और कैप को उतना नीचे रखना है कि जो नीचे की सथ है है वहाँ से थोड़ा उपर रहे और उपर की साइड पर हम याँ पर इसकी two pin mail को connect कर लेंगे दोनों वायर चिल के